नमस्कार दोस्तों, मौसम विभाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर सितरंग चक्रवाती तूफान को लेकर आ रही है। साथियों बता दें, सितरंग चक्रवाती तूफान लगातार बेकाबू होता जा रहा है और राज्य की सरकारों के द्वारा पुलिस फोर्स को भी तैनात कर दिया गया है। वहीं मछुआरों को सलाह दी गई है कि आप गहरे जो समुद्र हैं वहां पर बिल्कुल भी ना जाएं और जो हवा की रफ्तार है वो भी बढ़ने लग गई है। साथियों बता दें, मौसम विज्ञान विभाग का अनुमान है कि जो बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक कम दबाव का क्षेत्र बना था वो अब गहरे दबाव में बदल गया है और चक्रवात का जो रूप है वो ले लिया है। अगले कुछ ही घंटों में भारी बारिश कई राज्यों में होने वाली है। वहीं साथियों बता दें कि मौसम विभाग के मुताबिक वर्तमान में जो हवा की गति है वो 55 से पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे बताई गई है, जिसकी रफ्तार 75 किलोमीटर प्रति घंटे तक है। लेकिन जब हवा की गति उनचास से इकसठ किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंच जाती है तो एक गहरा दबाव बन जाता है। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों यानी कि 24 अक्टूबर और 25 अक्टूबर को एक गंभीर चक्रवाती तूफान बनने की भविष्यवाणी की है और जिसमें हवा की रफ्तार है वो 90 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे तक पहुंचने वाली है। अब साथियों बता दें कि भारत के कौन-कौन से राज्य हैं जिन पर इस सितरंग चक्रवाती तूफान का जो अल, अलर्ट है, इफेक्ट है वो पड़ने वाला है। तो बता दें दक्षिणी असम, पूर्वी मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर और त्रिपुरा में अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। और वहीं अगले दिन यानी कि आपको बता दें इन क्षेत्रों में अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम स्तर की बारिश हो सकती है। और 25 अक्टूबर को त्रिपुरा और मिजोरम में भारी बारिश से बहुत भारी बारिश और अलग-अलग स्थानों पर अत्यधिक भारी बरसात की चेतावनी मौसम विभाग के द्वारा जारी की गई है। वहीं राजस्थान में दीपावली बाद एक जो कम दबाव का क्षेत्र है वो बन रहा है बंगाल की खाड़ी से, तो यहाँ पर भी हल्की हल्की भारी जो बूंदाबांदी है वो आपको देखने को मिलेगी। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों की बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेगी। चैनल अभी ही सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों तक मौसम की बिल्कुल सटीक जानकारी पहुँच सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।